हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं आपको बताने वाला हूँ आज अलग-अलग तरगी जो फिट्स आती है जटके आते हैं एपिलेपसी उसके बारे में मैंने कहीं वीडियो में इसके पहले जिक्र किया हुआ है आज थोड़ा उसको अलग रूप से आपको बताता हूँ क्या होता है कि दो तरह की एपिलेपसी की बीमारी आती है मतलब ब्रेन जिसका ओरिइन ब्रेन में भेजे में है उसकी बात मैं कर रहा हूँ एपिलेपसी जटके मिरगी एक तो एक कुछ तभी कारण है जिसको ओलते है सेकंडरी एपिलेपसी कुछ तभी कारण है उसके वज़े से फिट आ रही है दूसरा होता है कि प्राइमरी एपिलेपसी जब कोई कारण नहीं है और बिना कारण की भेजे में कुछ तभी ऐसे इलेक्ट्रिकल इंपल्स तैयर हो जाती है और वह इलेक्ट्रिकल इंपल्स इलेक्ट्रिसिटी जैसे इंपल्स तैयर होते है और उसके वज़े से फिट आ रही है उसको ओलते है प्राइमरी एपिलेपसी तो पहले बोलता हूं सेकंडरी एपिलेपसी secondary epilepsy मतलब यह होता है कि कुछ तभी बीमारी है और वह बीमारी primary है और secondary जटके आ गए पहले कुछ तभी है उसके वज़े से जटके आ गए जैसा बुखार आ गया तो जटके आ सकते बुखार में बच्यों में काथी असर मतलब काफी दिखता है बच्यों में किबुखार आ गया और उसको जटके आ गए टीवी होंते ही दिमाग त्हूंत का दवरा कम पहुच रहा है तो जटके आएंगे या कोई tumor हो गया बेजे में कोई tumor हो गया उसके वज़ा से हो सकता है या ऐसे कोई बीमारी बेजे की है कि जिसके वज़ा से secondary जटका आना चलो जाएंगा egalशीन्य गुमारी आंगे तो उसके लिए फिर वह जो बीमारी पहलए वाली जो है उसका इलाज कर न पढ़ेंगा भीजलि चमक न चमक्ना चलो जाता है दमाग में इतने इंपल्सेश त्यार रो जाते हैं और बहर रून को फिट दिखाई दे एम चल्व ngay ऐक मिनिटि देडी मिनिट बहुत ज्याद हो गया दूटी मिनिट चलती है और उसमें व्यक्ति जो है वह सड्लनली गिर जाएगा आवाज करेंगा, ऐसा जोर से मुह से आवाज हो जाएंगी, आखे उपर गई हुई है, और एक दम गिर जाएगा, और गिरने के बाद में फिर उसको जटके आएंगे, हाथ और पैर ऐसे पूरे जाड़ेंगा, घसेंगा, जमिन के उपर, जबान जो है वो दात के नीचे आज जाएंगी, मुह में जागा जाएंगा, और उसको कहीं भी लग सकता है, कि गिर गया है तो, लोग काफी सारे जमा हो जाते हैं, फिर कोई उसका नाग दबाता, कोई कुछ करता है, कोई उसको चपल सुंगाता है, उसे कुछ नहीं होता, क्योंकि एक देड़ मिनिट के बाद जाएंगा, एक तरफ करने का है, जाग जो आता है मुह से पोचने का है, मुह में कुछ डालने का नहीं है, कुछ सुंगाने को देने का नहीं है, उसको कुछ भी तक्लिफ नहीं होंगी, या कुछ मार लगेंगा नहीं, ऐसे जग उसको शिफ्ट करने का है, वो धेरे धेरे 2 Minutes में वो आप या खोश में आ जाता है पांच पूलेंट में यह दस मिन में और उच में आ जाया, थे जो बीमारी है इसका कारण ढूमने के लिए जब हमारे पास है जब लाते है पेशेंटे को फिर हम क्या करते कि वी उसका इलेक्ट्रों के फेलोग्राम निकालते हैं, EEG, कि जिससे बेजे में क्या बिमारी है, वो डिखती है, उसका डियागनोसिस हो सकता है, या फिर CT scan निकालते हैं, CT scan में कुछ doubt आ गया, कुछ शक आ गया कि कुछ तभी है अंदर, तो फिर MRI निकालते हैं ब्रेन का, और फिर नॉर्मल है, मगर fit तो आ रही है, ये fit का विशिग ऐसा रहता है कि वो 15 जिन में महने में 1 बार किसको आती है, किसको रोच एखाजिवारा आ सकती है, किसको हट्ते में 1 बार आती है जिन को 15 जिन में, महने बर में 1 बार आती है, तो लोग उसका relationship हमास ये पुरुणिमा को ल करने का नहीं है उसके लिए बहुत सारी दवाईया भी निकलिए और यह फिट के जटके जो है 101 टक का अच्छे हो सकते हैं तीन साल से पांस साल दवा लेना बहुत ज़रूरी है यह फिट आने के पास में वेक्ती ब्योंस हो जाती है तो आखके पास में इनको कुछ दिन तक कम नहीं करने जाना चीए या तैरने के लिए अलवव मंध करना चीए या कोई द्राइविंग अगर करते हैं तो वो फिटक आतें तो उसको driving करने के लिए मना करना चीन कोई ट्रंडडर होते है कोई टेक्सी ड्रयावर होते है इंजिन ड्रयावर रेलवें प्रिल्वे इंजिन ड्रया करन रहा है कि मैंदिक को वृड़ीयthard – चाथिशिका मुट लागा तब तक उनको ये सब अलाव नहीं करना चीए, तीन से पांस साली जम दवाई लेते हैं, तो उनको completely पूरा अच्छा नॉर्मल लाइफ हो जी सकते हैं, कुछ इसमें बीमारी में कुछ ऐसी दवाई हैं, जो दवाई देने के बाद में आंको खुझली आके, तो ऐसा कुछ मतलब जनम के बाद में बच्चा रोटा है तो रोटा नहीं है, इसका मतलब उसको ऑक्सिजन जितना जाना चाहिए था, वह ऑक्सिजन प्राणवाई दिमाग तक गया नहीं, उसको हैपाक्स ही हो गया, तो वह मंदगुद्धी का बच्चा होता है, और ऐसे बच्चे में भ जिसकी आखे ऐसी तेडी रहती, थोड़ा मुह ऐसा छोटा रहता है, उसको ऐसी अकल ठीक रहती है, समझ थोड़ी कम, आईक्यू, नॉर्मल ये जिस बिलो नॉर्मल, मगर उसका उसका ग्रोथ बराबर ने रहता, आखे थोड़ी तेडी रहती है, डाउन सिंड्रोम है, कि शादी हो सकती गया, तो शादी हो सकती है, शादी में कोई अर्चन नहीं है, मगर यसी लड़की है, तो क्या करते है लड़की वाले, ये चुपाते हैं बाट, फिर शादी के बाद में मालूम पड़ जाता है कि लड़की को फीट आ रही है, और फिर प्राब्ल्म खड़ अर्चन यह कि बताया तो कोई शाजी करेगा नहीं इसलिए बताया तभी तकलिफ है नहीं बताया तभी तकलिफ है मगर बताया तो अच्छा है ट्रांसफरंस ही ताकि फिर बात में हमको खसा दिया ऐसा कि इसको लगता नहीं यह लोग बच्चे भी कर सकते हैं, बच्चों को भी प्राब्लम ऐसा नहीं, अनुमोंशिक नहीं है कि मापाप को इधी फीट आती है तो बच्चों को फीट आएंगे, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, मगर तीन साल से पांस साल दवाई लेते हैं तो यह पुरा 101% अच्छे हो जाएंगे, आपके संपर्ग में ऐसे काफी लोग होंगे, कि जिनको दवाई लेने के बाउजूद भी फीट आती है, तो जरूर उनको यह वीडियो बताएगा, शेर करो, वो दवाई यह बराबर एप्रोप्रेट डोस में लेते हैं, बराबर मात्रा में लेते हैं, तो 101 टक का फीट अच्छे हो सकती हैं, तो उनको जरूर यह वीडि झाल